मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study with Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हम लोग सुपर टीईटी के लिए प्रत्येक दिन 10 महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ते हैं। आज का जो सेगमेंट है, आज हम लोग ज्योग्राफी से रिलेटेड 10 महत्वपूर्ण प्रश्न करने वाले हैं, यानी भूगोल से संबंधित 10 प्रश्न करने वाले हैं, जो परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण है। प्रश्न आसान है और मुझे उम्मीद है कि आप 10 में 10 मार्क कर सकते हैं, तो इसे जरूर अटेम्प्ट करिएगा, अपने मित्रों को भी शेयर करिएगा। तो माँ सरस्वती को प्रार्थना करते हुए और वंदना करते हुए, प्रणाम करते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं और आज की सीरीज को स्टार्ट करते हैं। तो चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अपने सभी मित्रों तक अपने ग्रुप में शेयर कर दीजिए, जिससे जब आप वीडियो शेयर करेंगे तो इसका लाभ आपको भी मिलेगा, हमको भी मिलेगा और जो आपके मित्र हैं, कलीग हैं, उनको भी इसका लाभ अवश्य देखने को मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से है। बहुत आसान और बहुत बेसिक लेवल का क्वेश्चन आपके सामने है, आप इसका आंसर बताइए। आकाशगंगा वर्गीकृत की गई है, यानी आकाशगंगा का सीधे सीधे पूछे तो आकार पूछ रहा है कैसा होता, आकाशगंगा का आकार कैसा होता आपको बताना, आकाशगंगा का आकार कैसा होता यही आपको बताना है। अगर हम बात करें हमारी आकाशगंगा जो है इसके बारे में, एबे जॉर्ज लेमेतेयर, आपने सुना होगा एबे जॉर्ज लेमेतेयर द्वारा या पढ़ा होगा महाविस्फोटक सिद्धांत, जिसे बिग बैंग थ्योरी के नाम से भी जाना जाता है, के बारे में उन्होंने बताया, ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में उन्होंने बताया। ठीक है, हमारी आकाशगंगा को मंदाकिनी भी कहा जाता है। हमारी आकाशगंगा का नाम क्या है? मंदाकिनी है। हमारी गैलेक्सी जो है, जिसमें हमारा पूरा सौरमंडल यानी सूरज और आठ ग्रह हैं और उनके उपग्रह हैं, इसका नाम मंदाकिनी होता है, या इसी को आकाशगंगा कहते हैं, या इसी को हम लोग दुग्ध गंगा कहते हैं, जिसका आकार कैसा होता है, या दुग्ध गंगा को आप मिल्की वे भी कहते हैं। ठीक है, हाँ, इसका जो आकार है ये आपसे पूछा जा रहा है कि आकार कैसा होता है, यही आपको बताना है। ठीक है, तो इसका आकार जो होता है कैसा होता है? सर्पिलाकार होता है। कैसा होता है? सर्पिलाकार होता है। तो आपका सही आंसर हो जाता है सर्पिलाकार। हमने कहा कि एबे जॉर्ज लेमेतेयर द्वारा महाविस्फोटक सिद्धांत में ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में बताया गया। ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में यह भी बताया गया कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई, जिसे बिग बैंग थ्योरी के नाम से आप सब लोग जानते हैं। साथ में हमने आपको बताया कि हमारा जो सौरमंडल है, इस सौरमंडल में जो गैलेक्सियां हैं, जो हमारा सौरमंडल है, इसको हम लोग मंदाकिनी के नाम से जानते हैं। मंदाकिनी को ही दूसरी भाषा में आकाशगंगा कहते हैं। अगर इसी को हम दूसरी भाषा में बात करें तो इसी को दूसरी भाषा में दुग्ध मेखला कहा जाता है, जिसे हम लोग मिल्की वे भी कहते हैं। जो हमारी आकाशगंगा है या क्या कहते हैं, जो हमारी मंदाकिनी है या जो हमारी दुग्ध मेखला है, इसका आकार कैसा होता है? तो इसका आकार सर्पिलाकार होता है। ठीक है, इसके बारे में बताया गया कैसे होते हैं, सर्पिलाकार होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ जाते हैं। उम्मीद है कि आप सबको ये प्रश्न पहले से ज्ञात होगा और आप इसके बारे में अच्छे से जानते होंगे। नहीं जानते होंगे तो आज के बाद कभी भी यह प्रश्न आपका गलत होने वाला नहीं। अगला प्रश्न आपके सामने स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखाई पड़ रहा है, बिग बैंग सिद्धांत। अभी मैंने आपसे बताया बिग बैंग सिद्धांत जो है यह किससे संबंधित है? ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है। किससे संबंधित है? तो आगे देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, बिग बैंग सिद्धांत निम्नलिखित में से किसकी व्याख्या करता है? बिग बैंग सिद्धांत जो है ये किसकी व्याख्या करता है? तो ब्रह्मांड की उत्पत्ति, आकाशगंगा तथा सौरमंडल की उत्पत्ति, इन सभी से संबंधित है। किससे संबंधित है? ब्रह्मांड की उत्पत्ति के बारे में संबंधित है, ठीक है। और किससे संबंधित है? आकाशगंगा की, सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित है, ठीक है। अब इसके बारे में अगर हम बात करें, बिग बैंग सिद्धांत जो है ये किसने दिया था? तो इस सिद्धांत के प्रतिपादक जो हैं, बिग बैंग सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं वो कौन है? तो आप कहेंगे जॉर्ज लेमेंतेयर। क्या नाम है? जॉर्ज लेमेंतेयर। फिर से बोलेंगे, आप बोल करके मेरे साथ पढ़ेंगे, जॉर्ज लेमेंतेयर हैं जो बिग बैंग सिद्धांत के प्रतिपादक हैं। बाद में रॉबर्ट वैगनर नामक एक साइंटिस्ट हैं जिन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में, मैं बोल रहा हूं लिख नहीं रहा हूं, आप ध्यान से सुनिएगा, दूसरे वैज्ञानिक हैं जिनका नाम क्या है? रॉबर्ट वैगनर जो हैं, ये एक वैज्ञानिक है जो उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में इस सिद्धांत की व्याख्या किए थे। किसको? बिग बैंग सिद्धांत की व्याख्या किए थे। बिग बैंग सिद्धांत किससे संबंधित है? ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है, या ब्रह्मांड की जगह आप सौरमंडल दे देगा, सौरमंडल की उत्पत्ति से संबंधित है, आकाशगंगा दे देगा, उसके उत्पत्ति से संबंधित है। ठीक, पूछा जा रहा है कि सिद्धांत किसने दिया, तो आप कहेंगे इस सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो आप कहेंगे इस सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं वो कौन है? जॉर्ज लेमदेयर। कौन है? तो इस सिद्धांत के जो प्रतिपादक हैं आपका हो जाएगा, प्रतिपादक कौन हो जाएंगे? तो आप कहेंगे प्रतिपादक कौन है? तो प्रतिपादक का नाम है एबे जॉर्ज लेमतेयर, एब, ठीक, जॉर्ज और लेमतेयर, ठीक है, इनका नाम क्या है? लेमेंतेयर, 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 ठीक है, लेमेंतेयर, ये इसके प्रतिपादक हैं। अब इस सिद्धांत का व्याख्या जिसने की थी उसका नाम क्या है? व्याख्या करने वाले का नाम है, आप कहेंगे रॉबर्ट वैगनर, ठीक है, क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़िए। लिखने में थोड़ा सा आपको समय भी जाएगा, आप सही समझ भी नहीं पाएंगे, तो बस ध्यान से सुन लेंगे तो याद रहेगा। बताइए, तारे का रंग सूचक है, तारे का जो रंग होता है वो किसका सूचक होता है, आपको ये बताना है। जो तारा होता है, यानी जो हमारे तारे होते हैं, स्टार्स जिसे आप कहते हैं, इनका जो रंग होता है वो किसका सूचक होता है? तो आपका आंसर सही आ रहा है, उसके तापमान का सूचक होता है। किसका सूचक होता है? उसके तापमान का सूचक होता है। तो आपका सही आंसर हो गया उसके तापमान का सूचक होता है। अगर हम बात करें तो सबसे ज्यादा विभिन्न रंगों के अगर तापमान की बात करें तो सबसे ज्यादा तापमान किसका होता है? नीले रंग का तापमान का अगर जो पावर देखा जाता है तो कितना हो जाता है? लगभग ठीक, नीले रंग का, फिर उसके बाद नीला श्वेत है, फिर श्वेत है। इस प्रकार से लाल रंग का सबसे कम है और नीले रंग का सबसे ज़्यादा तापमान दिखाया जा रहा है। हालांकि आपको बस इतना याद रखना, बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं, फिजिक्स आप नहीं पढ़ रहे हैं, आप बस इतना रखिए कि तारे का रंग सूचक होता है किससे संबंधित है, तो उसके तापमान से संबंधित है, उसके ताप का सूचक होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आगे बढ़ेंगे तो आपके सामने ये प्रश्न है ब्लैक होल। एक सेकंड रुक जाइए थोड़ा सा, एक मिनट। हम्म, आप बताइए ब्लैक होल की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? आपको बताना है ब्लैक होल की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी। एक क्वेश्चन है, ब्लैक होल की जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? सोच समझ के आंसर करिएगा। यस चंद्रशेखर नाम आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ठीक है। इन्होंने चंद्रशेखर सीमा दी थी कि क्या नाम है इनका? सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर हैं। इन्होंने क्या दिया था आप बताएंगे, चंद्रशेखर सीमा के बारे में बताया था। तो खगोल जो आपका ब्लैक होल है इसकी जानकारी सर्वप्रथम किसने दी थी? यस चंद्रशेखर ने। इनका नाम है सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, ठीक। चलें, इन्हें उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में भौतिकी का नोबेल प्राइज दिया गया था। किसका? भौतिकी का नोबेल प्राइज दिया गया था। किसको? सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को भौतिकी का नोबेल प्राइज दिया गया था। कब दिया गया था? तो आप कहेंगे भौतिकी का नोबेल प्राइज दिया गया था कब? उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में। इन्होंने क्या काम किया था? इन्होंने काम किया था बिग, इन्होंने ब्लैक होल की खोज की थी। चंद्रशेखर सीमा इन्होंने अपना सिद्धांत दिया था, ब्लैक होल की खोज की थी, ठीक। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। सुपरनोवा क्या है? सुपरनोवा क्या है आपको बताना। सुपरनोवा क्या है तो आप कहेंगे एक मृतप्राय तारा है। सुपरनोवा क्या है? एक मृतप्राय तारा है। सुपरनोवा विस्फोट के पश्चात द्वारा मृत की दशा को प्राप्त होता है, अतः सुपरनोवा एक मृतप्राय तारे को विस्फोट की अवस्था होती है। आगे बढ़ जाएंगे। प्रकाश वर्ष इकाई है, यह प्रश्न भी आपका इंपॉर्टेंट। प्रकाश वर्ष इकाई है, किसकी इकाई है? तो आपको बताना है प्रकाश वर्ष इकाई है किसकी इकाई है? समय की, दूरी की, चमकीलापन की, इनमें से कोई नहीं। प्रकाश वर्ष जो इकाई होती है वो किसकी होती है? तो आप कहेंगे प्रकाश वर्ष इकाई किसकी? दूरी की। किसकी इकाई है? दूरी की। प्रकाश वर्ष इकाई है किसकी इकाई है? दूरी की इकाई होती। कौन? प्रकाश वर्ष, ठीक है। एक प्रकाश वर्ष की अगर हम बात करें तो प्रकाश वर्ष जो होता है मीटर में अगर हम बात करें, प्रकाश वर्ष की बात हम किसमें करते हैं? मीटर में। एक मिनट रुक जाइएगा। मीटर में अगर हम बात करें प्रकाश वर्ष को तो कितना होता है? नाइन पॉइंट फोर, कितना होता है? नाइन पॉइंट फोर। और उसके बाद आगे बढ़ जाएंगे six one, six one into ten power fifteen, कितना होता है? Nine point four six one into ten power fifteen होता है, ठीक। अगर हम किलोमीटर में बात करें, अगर हम यहीं पे मीटर की जगह आप क्या लगा दें, किलोमीटर लगा दें, तो किलोमीटर में क्या हो जाएगा? Nine point four six one Nine point four six one into ten power twelve हो जाएगा। ठीक, क्लियर हो गया यहाँ पर। अगर हम बात करें मिलीमीटर में, तो मिलीमीटर में बात करेंगे तो मिलीमीटर में क्या हो जाएगा, nine point four six one into ten power eighteen हो जाएगा। ठीक, अगर हम बात करेंगे किसमें, खगोलिक इकाई में, तो आपका ये ज़्यादा हो जाता है। तो यहाँ पे तीन चीज़ याद रखिएगा, मिलीमीटर में टेन पावर एट हो जाएगा, एटीन हो जाएगा, अट्ठारह। ठीक, अगर हम किसमें मीटर में बात करते हैं टेन पावर फिफ्टीन, और अगर हम किसमें बात करते हैं किलोमीटर में टेन पावर ट्वेल्व हो जाएगा। कभी आपसे पूछ ले तो याद रखिएगा। तो किसकी इकाई है, प्रकाश वर्ष इकाई किसकी है, तो आप कहेंगे दूरी की इकाई। किसकी इकाई है, दूरी की इकाई होती है। चलिए, तारे के मध्य दूरी ज्ञात की जा की गई है, तारे के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई है या की गई है, तो इकाई बताना है। तारे के मध्य दूरी मापने की इकाई क्या होती है, तो इकाई आपको बताना। तारों के मध्य में दूरी नापने की इकाई क्या होती है, प्रकाश वर्ष होती। कौन होती है, प्रकाश वर्ष होती है। आपका सही आंसर हो जाता है प्रकाश वर्ष। जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह कौन है? एक क्लास एट की एनसीईआरटी से क्वेश्चन लिया गया है। जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारे की ओर संकेत करते हैं वह तारा कौन सा है, आपको इसका आंसर करना है। जिस तारामंडल के तारे ध्रुव तारामंडल की ओर संकेत करते हैं वह तारामंडल कौन सा होता है, तो आप कहेंगे सप्तऋषि होता है। कौन सा होता है, सप्तऋषि होता है। आपका सही आंसर हो जाएगा कौन सा, सप्तऋषि आपका सही आंसर हो जाता है। ध्रुव तारे की ओर संकेत सप्तऋषि तारामंडल के द्वारा होता है। ठीक, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला प्रश्न आपका, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने सर्वप्रथम खोज, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने सर्वप्रथम, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए जिन्होंने सर्वप्रथम क्या किया था, खोज की कि क्या खोज की, सर्वप्रथम खोज की कि पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है। जिन्होंने सर्वप्रथम ये बताया कि पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती, उस वैज्ञानिक का नाम बताना है। उस वैज्ञानिक का नाम बताना है जिन्होंने ये बताया कि पृथ्वी सूरज के चारों ओर घूमती है, उसका नाम कौन है, उन वैज्ञानिक का नाम क्या है, कोपरनिकस। क्या है, कोपरनिकस। कहीं कहीं पढ़ा जाता है, कहीं कहीं कोपरनिकस पढ़ा जाता है। तो कोपरनिकस के द्वारा ये बताया गया कि पृथ्वी सूरज के चारों तरफ घूमती है। ठीक, अगला है, एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित तारों के समूह को क्या कहते हैं? एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित तारों के समूह को क्या कहा जाता है? तो आप कहेंगे एक निश्चित आकृति में व्यवस्थित तारों के समूह को कहलाता है जो है वो क्या कहलाता है, आपका आंसर होगा नक्षत्र कहलाता है। क्या कहलाता है, नक्षत्र कहलाता है। तो ये थे आज के 10 महत्वपूर्ण प्रश्न। मुझे उम्मीद है कि आपको इसका लाभ अवश्य मिलेगा। आप एग्जाम में प्रत्येक दिन आपको ये 10 महत्वपूर्ण प्रश्न कराए जाते हैं, अलग-अलग सब्जेक्ट के कराए जाते हैं। इसके बाद आपका Super 51 कराया जाता है। तो ये 10 प्रश्न आप जरूर देखें, 10 मिनट 15 मिनट का समय निकाल करके आप इसे देखते रहेंगे, आपको अवश्य लाभ मिलेगा, ये मुझे पूर्ण भरोसा है। तो फिर हम लोग मिलते हैं सुपर टेट के किसी और क्लास में किसी और बैच के साथ। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, जय हिंद।